तो ये देखिए हमारा blouse का नाप है यही। तो इसको सबसे पहले हम blouse नापने के लिए आगे से इस जगह तक हम नापेंगे। देखिए मेरा 10.5 पर है, तो हम 10.5 पर इसका अथी लगा लेंगे, समझे। और लंबाई इसका हम 15 ले लेंगे। इसकी लंबाई हम 16 लिए हैं बैक साइड का, फ्रंट साइड में भी नाप लेंगे, 17 ले लेंगे। पहले इसको लंबाई नाप लेंगे। इसका लंबाई कितना पर है, 13, 14, 15। तो हम देखिए पहले उसका मेरा लंबाई बनकर रेडी है 13 पर, तो हम इसकी लंबाई 15 ले लेंगे बैक का।
वाईफाई चलाइए।
तो बाजू के लिए हम 5.5 ले लेंगे। कंधा से हम गल जो लिए हैं 6, वहाँ से हम 2.5 ले लेंगे गला के लिए, और हम गला 10 डीप पर लेंगे चौखुट गला। आगे हम 5.5 पर गति करेंगे। टुक्की के लिए हम 12 लेंगे। आगे से हम 5.5 लेंगे, कंधा से 3 लेंगे और यहाँ से गोलाई करेंगे। उसके बाद हम कट कर देंगे। टुक्की के नीचे पार्ट कट कर दिए हैं।
उसके बाद टुक्की कट कर लेंगे। बंद। ये चौखट गला हम कट कर लेंगे। ये टुक्की का नीचे बीच पार्ट है, ये नीचे वाला है। उसके बाद हम टुक्की कट कर लेंगे। ये टुक्की का कॉटलेट से हम <clears throat> निशान लगाते हैं, उसी से हम काटते हैं। ऐसे आपको ऐसे भी हम आपको बता दिए हैं कट कैसे की जाती है। अगर आपको कॉटलेट चाहिए तो मेरा गूगल पे एड्रेस देकर आके ले जा सकते हैं कॉटलेट को। हम ऐसे बना के बेचते भी हैं कॉटलेट। ये देखिए मेरा टुकी, इससे क्या होता है, मेरा जो टुकी होता है परफेक्ट बैठता है, आपको किसी तरह का टेंशन इसमें नहीं होता है और ना अथी होता है। जैसा नाप वैसा कॉटलेट हम देते हैं। 32, 34, 36, 38, 40 फ्री साइज भी देते हैं। ये हमारा double टुक्की है। आपको अगर सिंगल टुक्की भी चाहिए तो हम सिंगल टुक्की भी रखे हुए हैं। और इसके बाद हम देखिए बाजू कट कर लेंगे। बाजू भी हम इस तरह कट कर लेंगे।